नमस्कार, MP News के खास कार्यक्रम चुनावी अपडेट में एक बार फिर हम हाजिर हैं कुछ नई अपडेट्स के साथ। और इस वक्त हमारे संवाददाता राहुल हमसे जुड़ चुके हैं और घड़ी की सुई सुई जैसे जैसे आगे बढ़ रही है, लोगों की लंबी लंबी कतारें मतदान के लिए कम होती जा रही हैं और मतदान का प्रतिशत जो है बढ़ता जा रहा है। और राहुल, बताइए कि इस वक्त मध्य प्रदेश में चुनावी स्थिति क्या है और कितने प्रतिशत मतदान अब इस वक्त मध्य प्रदेश में हो चुका है?
जी बिल्कुल, जहाँ तक अगर मतदान प्रतिशत की बात है तो कहीं ना कहीं जैसे जैसे सुई का कांटा बढ़ रहा है आगे मतदान बढ़ते जा रहा है। सुबह से ही लंबी कतारें लोगों की लगी हुई थी, बीच बीच में जो खबरें आई थी ईवीएम खराब होने की, अब पूरी तरह से वो समाप्त हो चुकी हुई जो परेशानी थी, और धीरे धीरे मतदान की गति बढ़ते जा रही है। और हम अगर बात करें तो प्रदेश के जो सबसे संवेदनशील इलाका माना जाता है भिंड मुरैना का, वहाँ पर फायरिंग की घटनाएं भी आई है, जहाँ पर एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल है तथा दूसरे को भर्ती कराया गया है। तो इसे कुल मिलाकर हम देखें तो छुटपुट घटनाएं मुरैना से और धार में भी जैसे जिस तरह की छुटपुट घटनाएं हुई है, तो ऐसा कुल मिलाकर जो संवेदनशील बूथ पोल, पोलिंग्स थे वहां पर इस तरह के इश्यूज ऑब्जर्व हुए हैं। लेकिन अभी तक कुल कुल मिलाकर पूरी तरह जो स्थिति है वो काबू में है और धीरे धीरे मतदान अपने आगामी दौर की ओर बढ़ते जा रहा है। कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो ये स्थिति साफ हो रही है कि जो मतदान है वो करीब सत्तर पचहत्तर प्रतिशत के आसपास होने की संभावना है। वर्तमान की बात करें तो हम कहीं ना कहीं जो मतदान है वो पचपन प्रतिशत पे आ चुका है और धीरे धीरे ये आगे बढ़ रहा है। सुबह से लंबी कतार लगी हुई है। और हम बात करें वृद्धों की तो यहाँ पर 110 वर्षीय वृद्धा अशोकपुर के राजपुरा गांव से तुलसाबाई 110 साल की महिला ने भी वोट किया है। तो कहीं ना कहीं जिनकी पहली बार शादी हुई है उनने भी वोट किया है। और मध्य प्रदेश में करीब इस बार पंद्रह लाख अठहत्तर हजार युवा हैं जिन्होंने पहली बार मतदान के लिए वो बूथ पर जाएंगे।
जी, और आप जैसा कि राहुल आपने बताया कि कई युवा प्रत्याशी, जो युवा मतदाता जो हैं जो पहली बार चुनाव का मतदान करने जा रहे हैं, तो उनको लेकर क्या आप कुछ कहना चाहेंगे या फिर किस तरह का उत्साह इन युवाओं में देखा जा रहा है मतदान को लेकर?
जी बिल्कुल, निश्चित तौर पर जो युवा की जब तक बात आती है तो मध्य प्रदेश में इस बार जैसा मैंने पहले बताया था कि पंद्रह लाख अठहत्तर हजार युवा इस बार मतदान करने जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं एक नया मतदान होने जा रहा है, एक नई ऊर्जा और नई उमंग के साथ। इन युवाओं के दिल में क्या है, दिमाग में क्या है, क्या है इनकी स्टडी, क्या है स्ट्रेटेजी और किस पर ये मुहर लगाएंगे, ये तो ग्यारह तारीख डिसाइड करेगी। बहरहाल जब हम युवाओं की बात करें तो काफ़ी उत्साह नजर आया। वहीं वृद्धा वृद्ध लोगों से लेकर युवा लंबी लंबी लाइनों के कतार में खड़े थे। वहीं जो कामकाजी महिलाएं हैं वो घर का काम समाप्त करके या उनमें से कुछ समय उधार लेकर वो लाइन में लगी थी ताकि मतदान हो पाए।
जी राहुल, इसके साथ ही हम आपसे एक सवाल और पूछना चाहेंगे। जैसा कि आपने अभी बताया था कि कुछ जगहों से छोटी-मोटी घटनाएं हो सामने आई हैं, तो वहीं नक्सली जो क्षेत्र है वहां पर कितने प्रतिशत मतदान हुआ है, क्योंकि वहां पर मतदान करने का समय जो है वो काफी कम रखा गया था, तो वहां पर अभी तक कितना प्रतिशत मतदान का ग्राफ जो है आगे बढ़ा है?
बेहर लांज और परसवाड़ा, जी बिल्कुल, जो बेहर लांज और परसवाड़ा है ये तीन नक्सली प्रभावित इलाके हैं balaghat के। यहाँ सुबह मतदान सुबह सात सात बजे से शुरू हुआ था और तीन बजे नक्सली प्रभावित होने के कारण हम मतदान खत्म कर दिया गया है। और कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर हम आंकड़े की बात करें तो करीब 66 परसेंट छाछठ प्रतिशत मतदान हुआ है, जो कि नक्सली प्रभावित इलाके के हिसाब से सही माना जा रहा है। और कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो बाकी जगहों पर, बाकी सीटों पर, यानी दो सौ सत्ताईस सीटों पर आठ बजे से मतदान शुरू होकर पांच बजे खत्म होगा। बहरहाल जो balaghat का नक्सली इलाका है वहां पर तीन सीटों पर मतदान पूरा हो चुका है, छाछठ प्रतिशत मतदान हो चुका है, जनता वहां से अपना जनादेश दे चुकी है।
जी बिल्कुल, जनादेश आ चुका है और जनता का मताधिकार का प्रयोग भी पूरा हो चुका है। जनता अपनी तरफ से मतदान कर चुकी है। किसके समर्थन में जनता ने ज्यादा मतदान किया है ये तो आने वाला 11 दिसंबर ही बताएगा। फिलहाल प्रत्याशियों की किस्मत जो है वो पूरी तरह से ईवीएम में कैद हो चुकी है और अब जो है नक्सलवादी एरिया जो थे वहां पर भी मतदान का समय अब खत्म हो चुका है और कहीं पर भी छुटपुट घटनाएं सामने आई थी और कहीं पर बुजुर्ग व्यक्ति जो है वो आकर्षण का केंद्र रहे हैं। जैसा कि राहुल ने बताया था कि 110 वर्षीय बुजुर्ग जो है मतदान करने पहुंची थी और लोगों को उनको देखकर काफी कुछ सीख मिलने, सीखने को मिला है। और इसके साथ ही कई युवा जो है वो पहली बार मतदान करने पहुंचे हैं और किस, किस तरह से उत्साह देखा गया ये आपको राहुल बता चुके हैं। राहुल, फिलहाल जानकारी के लिए धन्यवाद। लगातार जानकारी के लिए हम जुड़ते रहेंगे आपके साथ। और मतदान करने का समय पूरा हो चुका है और लंबी लंबी कतारें अब छोटी होती जा रही हैं और मतदान का ग्राफ बढ़ता जा रहा है। इसके साथ ही हर चुनावी अपडेट हम आप तक लगातार पहुंचाते रहेंगे। देखते रहिए MP News. नमस्कार।